सुशांसेग राथपूत का करियर एक systematic तरीके से खत्म किया गया और जो है वो bright था इसी लिए उसको आगे नहीं आने दिया इतना ही नहीं कंगना ने कई सवाल उठाए हैं उनका ये कहना है कि क्यों करन आदित्या महेश भट को नहीं बुलाया जा रहा है क्या कहना है उनका मैं हीना कुमावत आपको फिल्म इंडो पर बताऊंगी परवीन बॉबी की इनलेस पर जो है कितनी बार वो फिल्म बना चुके हैं जाहिर सी बात है कंगना का इशारा महेश भट की और है कि वो अभी तक उनकी इनलेस पर फिल्म बना रही हैं, बार बार वो उनकी इनलेस को कितना सेल करेंगे, so many version he has made, he is making so many films, और इतना ही नहीं, they will do the same with सुशान सिंग राजपूर, तो उनका ये कहना है कंगना का, कि महेश भट ने परवीन बावी पर कितनी सारी फिल्में बना दी, कितने versions बनाए, वो उनकी बिमारी को बेशते हैं, सेल करते हैं, और अब सुशान का भी यही होगा, उनका इशारा जाहिर सी बात है, महेश भट की तरफ ही था, क्योंकि उन्होंने ही परवीन बावी की जिर्दगी पर फिल्में बनाई है, वो आगे कहती हैं कि एक सिस्टमेटिक तरीके से सुशान को साइडलाइं किया गया, इस फिल्म इंडस्ट्री में वो ब्राइट थे, बहुत आगे जा रहे थे, और जो है, यहां के लोगों को ब्राइट पीपल से ही जादा थ्रेटनिंग होती है, वो जो ब्राइट होता है, उससे डर जाते हैं, और सिस्टेमेटिकली जो है, उसको साइडलाइं कर देते हैं, और उसके सुशान के साथ भी यही हुआ, सिस्टेमेटिकली उसके करियर को जो है, किल किया गया, धीरे-धीरे जो है, उससे साइडलाइं किया गया, तो इस सारी बाते जो है कंगना ने अर्नव गुस्वामी के साथ एक इंटर्वियू में कही है और उनका ये कहना है उन्होंने बहुत सारी बातों का खुलासा किया है उन्होंने ये भी कहा है कि जिस तरह से 90's में एक गैंग होता था और उसके बाद जो है जब 2016 में उन्होंने नेपोटिजम के बारे में आवाज उठानी शुरू की और उसके बाद अब भी वो आवाज उठाती है तो किस तरह से जो है पावरफुल लॉबी जो है वो उनसे नराज होती है और उनका नुकसान होता है तो इस सारी चीजों पर उन्होंने खुलकर बात की है लेकिन उन्होंने ये कहा है कि अगर मेरा जितना भी बयान है सुशान को लेकर उन्हें से कुछ भी बात गरत हो तो मैं अपना पदमश्री वापस देने के लिए तयार हूँ उन्होंने ये भी बताया कि मुंबई पुलिस उन्होंसे पूश्टाज करना चाहती थी लेकिन वो मनाली में है उन्होंने का अगर वो किसी को भेज सके तो वो मनाली में अपना बयान दरज करा सकती है लेकिन एक बात उन्होंने कही कि इस पूरे केस में जो है महेज भट की भी जाच होना बहुत जरूरी है उन्होंने आधित्य चोपडा का भी नाम लिया करन का भी लिया इतना ही नहीं उनको यह लगता है कि एक सिस्टमेटिक तरीके से ही सुशान को जो है साइल लाइन किया गया था क्योंकि वो ब्राइट थे और पूरी इंडस्ट्री को जो है उससे डर था